क्यों लगा बेटा ये वाला गाओ केक अच्छा तो काओ केक को इट नहीं करते हम नए क्यों इसले वो किसी यूज में आता है बेटे काओ केक ही बताओ तो सही यह आता है हां फायर को जलाने के लिए काओ के एक यूज़ करते हैं अच्छा मैंने सोचा हैपी बर्थडे में काओ के एक यूज़ करते हैं हेलो फ्रेंट्स वेलकम है आप सभी का लव एंड आर्टी शर्मा फैमिली ब्लॉग्स में और आज संडे का दिन हैं और खाफी दिनों से बिमार चल रहे थे हम लोग अप ठीक हो गए तो आज संडे का रूटीन हम आपके साथ शेर कर रहे हैं मोटा मोटा सा रूटीन है उमीद है आपको वीडियो पसंद आएगी अगर वीडियो पसंद आए थोड़ी भी पसंद आए तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा और वीडियो को लाइक कीजेगा थैंक्स फॉर वाचिंग यहां पर हमने ओनलाइन वेजिटेबल्स और फ्रूट्स वागेरा मंगवा रखे थे तो बास सुनी की क्लिनिंग वागेरा चल रही थी यहां पर तो इस तरह से और यहां पर हमारे गंबलों में जो चीजे लगे वी है मैंने मुझे अच्छा लग रहा था आपके साथ शेयर करना इसलिए मैंने थोड़ा सा आपके साथ यह भी शेयर किया कि यहां पर मैं त्यारी कर रही हूं आप जलाने की क्योंकि बहुत ज्यादा थेंडा मौसम है कप्ड़े भी दोने हम लोगों को प्रिशक आर जाने के आरा में देखो आरा पत्ता बीच मडाल दिया हरे पत्ते से तो न जलती है देखोई हमारे गाउं में यह जो भुट्ट आप जाता है और यहां पर मैं लगडियां जला लेती हूं और फिर आप से मिलती हूं कि अज़िए आप आप और यह आप मेरी बुचती हूई लेकिन मैं फिर से कोशिश करूँगी फिर से जलाएंगे इसको देखें किस तरा थी नहीं नहीं जली हूई है अरे वाँ मेरी आप जली हूई है वाँ साइड़ जाएं और यह यहां पर फूशिट और यह पाइप में पानी यह समर्ज तीबल का पानी है इसलिए जो इस तरह से रगा रहे है तागी ना जो ड़स पार्टिकल्स हो जाना वो इसके अंजरी रहे है यह यह हमारी आग यहां पर आ गई लखने रहे हैं लख लेँ और छुग्या में यहां पर यह पर हम यहां पर आप लेंगे अंदर ना जीने ना राटके पाहर कप्रे कात्रा काम हो रहे कप्रें घरा के लिए तुम्हास इसी तरह से और उस सब्जीवे ने बना लिए और पिर जाकर राइट डालों से बस तरह से ज़रा ही हमारा जीन है दोगे है, यूँ? दोगो हमारे छट पे, देखो यह बाखला लगा हुए और तोड़ा से इस तरह से यह थोड़ी मेती लगी हुई अंदर यह हल्का बाखा प्यास लगे रहा टमाटर बस इसी तरह से आज का हमारा ही छोटा सा ब्लॉग मैंने बनाया है उमीद है आप लुगों को पसंद आया होगा तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक कीजेगा शेयर कीजेगा चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा प्लीज मुझे मॉटिवेट कीजेगा ताकि मैं भी और अच्छे अच्छे ब्लॉग्स बना सकूं ताकि यू वर वाचिग मैं वीडियो थांक यू